Hello learners, welcome to learnon, learn everything online. आप सभी को पता है कि learnon पे हमने JEE मैथमेटिक्स सीरीज़ दो साल के लिए स्टार्ट कर दी है। आप सभी को पता है कि अभी तक हमने तीन लेक्चर कंप्लीट किए हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चों में कुछ मिसकंसेप्शन होते हैं। वो JEE के एग्ज़ाम को बहुत ही ज़्यादा सीरियस लेते हैं। सीरियस लेना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन इससे आपकी स्टडी सीरियस ना हो जाए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट जो होता है इसमें हार्डवर्क नहीं होता है। तो JEE में हार्डवर्क से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है आपका स्ट्रैटेजी। तो हम थ्रू आउट पूरा ईयर हर रोज़ एक छोटी छोटी टिप लेके आ रहे हैं आपके साथ, जिसमें हम अब आज से कुछ अगले कुछ दिनों तक टाइम मैनेजमेंट पे बात करेंगे। ओके, तो आज हम बात करेंगे टाइम मैनेजमेंट का इम्पोर्टेंस क्या होता है। देखिए, हम टाइम तो चेंज नहीं कर सकते, लेकिन हम टाइम को मैनेज कर सकते हैं। हमारे हाथ में टाइम नहीं है, हमारे हाथ में टाइम मैनेजमेंट है। तो टाइम मैनेजमेंट किस लिए किया जाता है? देखिए, आपको दो साल सिर्फ पढ़ाई नहीं करनी है, तो आपको दो साल पढ़ाई के साथ साथ आपके कुछ अदर हॉबीज़ भी होते हैं, तो उसके लिए आपके पास समय नहीं होगा, क्योंकि अगर आप टाइम मैनेज नहीं करोगे तो आप दूसरा कुछ नया नहीं सीख पाओगे। आपको सिर्फ JEE में पीसीएम के 96 चैप्टर्स कवर नहीं करने, आपको अदर पैशन भी यहाँ पे पूरा करना है। जैसे किसी को कोडिंग सीखना होगा या किसी किसी और एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करना होगा, तो उसके लिए आपको टाइम चाहिए। इतना ही नहीं, अदर देन स्टडीज़ आपके कुछ और हॉबीज़ भी हो सकते हैं, तो वो हॉबीज़ के लिए भी आपको अगर ज़्यादा टाइम चाहिए तो वो ज़्यादा टाइम आएगा कहाँ से, क्योंकि दुनिया में सभी को इक्वल टाइम मिलता है। फिर कुछ लोग उसी 24 घंटे में पूरी दुनिया का नक्शा बदल देते हैं और कुछ लोग उसी 24 घंटे में खुद का काम भी पूरा नहीं कर पाते। तो सक्सेसफुल पीपल और हम में क्या फ़र्क होता है? हम दोनों में एक ही फ़र्क होता है कि सक्सेसफुल पीपल अपने टाइम को मैनेज करते हैं। हम अपने टाइम को मैनेज अगर करना सीख जाए तो सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट काम क्या होगा, तो हमें we will get more time, हमें ज़्यादा टाइम मिलेगा। फिर इस मोर टाइम को आप क्या कर सकते हो, जो भी ज़्यादा टाइम आप सबको मिलेगा वो आप अपने लाइफ में अदर चीज़ें, जो दूसरी बातें हैं, कोई स्किल्स है, वो स्किल सीखने के लिए उसे यूटिलाइज़ कर सकते हो। उसके बाद हमें ये भी बात पता होनी चाहिए कि टाइम मैनेजमेंट जो लोग अच्छी तरह से कर पाते हैं तो उनको और ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है। क्योंकि क्या होता है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपको रियल लाइफ में मिलेगी, लेकिन बहुत समय हम ये कहते हैं यार मैं ये कर सकता था लेकिन मेरे पास उतना टाइम नहीं है।
देखिए, मैं फिर से रिपीट करूंगा कि हम सबके पास टाइम तो सेम होता है, लेकिन प्रॉब्लम होता है टाइम मैनेजमेंट में। अगर हम हमारे टाइम को अच्छी तरह से मैनेज कर ले तो we can get more opportunities, जिसमें हम बहुत अच्छा टाइम हमारे पास जो होगा उसमें हम बहुत सारे स्किल पढ़ सकते हैं, बहुत सारे स्किल एक्वायर कर सकते हैं। इतना ही नहीं तो हमें एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है जिससे हमें हमारा जो गोल सेटिंग होता है, गोल सेटिंग भी इफ़ेक्टिवली करना आ जाना चाहिए। तो टाइम मैनेजमेंट से हम कुछ और बातें सीख सकते हैं, जैसे मैंने अभी कहा कि we will get more time या we we can live our life very stresslessly. तो हमारे स्ट्रेस से रिलीफ अगर चाहिए तो टाइम मैनेजमेंट कीजिए। बहुत ज़्यादा टाइम अगर आपको चाहिए दूसरी चीज़ें सीखने के लिए तो जो आपके पास अवेलेबल टाइम है उसे मैनेज कीजिए। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी, उसके लिए टाइम मैनेजमेंट कीजिए, या अपने गोल सेटिंग के लिए भी आप टाइम को मैनेज कर सकते हो। तो ये थे टाइम मैनेज करने के कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स। हम कल फिर मिलेंगे और उसमें मैं आपको टाइम मैनेजमेंट इफ़ेक्टिवली कैसे करते हैं इसके बारे में बताऊंगा, और धीरे-धीरे JEE का प्रिपरेशन करने में टाइम का रोल कितना इंपॉर्टेंट होता है, उसका मैनेजमेंट कितना इंपॉर्टेंट होता है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। Till then, happy learning with learnon. Have a nice day. जुड़े रहिए हमारे साथ। Good bye.